नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy पे मैं आनंद आपका स्वागत करता हूं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से दो बहुप्रतीक्षित वैकेंसीज फाइनली हमारे सामने आ चुकी हैं और वो है uppcs RO ARO और APS। जैसे जैसे परीक्षा के दिन नजदीक आ रहे हैं, मैं देख रहा हूं कि लगातार छात्रों में बेचैनी, सवाल और जिज्ञासाएं काफी तेजी से बढ़ रही हैं और लगभग लगभग कॉमन सी समस्याएं आपके निकल के आ रही हैं। बट आप ये समझ लीजिए कि ये दोनों परीक्षाएं, चाहे uppcs ro ARO हो या आपके APS हो, ये सीधा सीधा सचिवालय पर ले जाने का रास्ता है। वही सचिवालय जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं। क्योंकि होली दिवाली का माहौल है तो सचिवालय हमने सजा दिया है, आप भी अपना घर सजा लीजिएगा। और अब मेन बात करते हैं कि वीडियो किस लिए। देखिए, कुछ तीन से चार मुद्दे हैं जिन पर मैं आपसे आज लगातार सीधा जो है सीधा सीधा बातचीत करने वाला हूं। सबसे पहला मुद्दा यह है कि क्या एनसीईआरटीज आपके APS या RO ARO जैसी परीक्षा के लिए पढ़ी जानी चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि APS या RO ARO की जो परीक्षा होती है उसमें कंसेप्ट और फैक्ट दोनों का बेहतर संयोजन होता है। कई मायनों में हम ये देखते हैं कि फैक्ट का ज्यादा बेहतर संयोजन किया जाता है, जबकि एनसीईआरटीज जो है वो आपके कंसेप्चुअल नॉलेज के लिए फोकस हुई किताबें हैं जिन पर फैक्ट्स पर बहुत ज्यादा ध्यान नहीं दिया जाता। तो आपके कंसेप्चुअल क्लियरिंग तो आपके एनसीईआरटीज से बहुत बेहतर क्लियर होगी, लेकिन जो फैक्ट की डिमांड होगी वो पूरी नहीं हो पाएगी। तो इसके लिए आपको करना यह है कि एनसीईआरटीज के स्थान पर जो आपके इन कमीशंस को संदर्भित, डेडिकेटेड, समर्पित जो किताबें हैं उन पर आप बेहतर काम कर सकते हैं। जैसे कुछ नाम मैं अगर मिल लूं तो जैसे वाणी प्रकाशन हो गया या घटना चक्र हो गई, ये किताबें आपके राज्य लोक सेवा आयोग के लिए बेहतर जो है कंटेंट डिजाइन कर चुकी हैं। दूसरा सवाल जो आपका बार बार निकल के आ रहा है वो ये निकल के आ रहा है कि प्रीलिम्स की परीक्षा पर ध्यान दें या मेंस की परीक्षा में लगे रहें, सिर्फ एक दो महीने पहले प्रीलिम्स देख लें। तो मैं आपको बता दूं, प्रीलिम्स सबसे पहली लड़ाई है और मेंस की परीक्षा के चक्कर में कहीं अगर प्रीलिम्स ही खो बैठे तो मेंस देने का मौका भी नहीं आने वाला। तो बहुत सरल रहना है, सहज रहना है। प्रीलिम्स आपकी पहली लड़ाई है, उसको बिल्कुल भी जो है हल्के में नहीं लेना है। और पीसीएस से अलग RO ARO की परीक्षा में आपको प्रीलिम्स और मेंस के लिए कोई अलग तैयारी नहीं करनी है। देखिए, इसमें 140 प्रश्न आएंगे GS से संदर्भित, उसमें भी 120 प्रश्न आएंगे GS से संदर्भित, और दोनों का ही पैटर्न बहुविकल्पीय अगर प्रश्न है तो इसके लिए अलग तैयारी करने की क्यों आवश्यकता है। आप आज से ही मेंस के लिए जो भी आप प्रयास कर रहे थे और GS को आप जिस तरह से इग्नोर कर रहे थे या अगर GS पे ध्यान नहीं दे रहे थे, तो मैं आप, मेरा आपसे ये कहना है कि GS पर आज से ही ध्यान देना शुरू कर दीजिए। GS पर फोकस रखिए, वो आपको प्रीलिम्स में भी फायदा पहुंचाने वाला है और मेंस में। यही काम आप हिंदी के साथ भी करने वाले हैं कि हिंदी के भी जो है प्रीलिम्स और मेंस की कोई अलग तैयारी नहीं करनी है आपको। आपको हिंदी के लिए प्रीलिम्स और मेंस के लिए लगभग एक जैसे पैटर्न पर पढ़ते हुए चलना है, डिटेल पढ़ते हुए चलनी है। तो कोई अलग तैयारी नहीं, आज से लग जाइए प्रीलिम्स को अप्रोच करते हुए, आपको मेंस में भी बराबर फायदा पहुंचाने वाली है। तीसरा प्रश्न आपके ये है कि क्या नई बुक खरीदें? मार्केट में बहुत सारा कंटेंट आया पड़ा है जो कि अपने आप को RO और ARO के प्रति समर्पित बता रहा है, ऐसा वो बता रहा है तो उनको बताने दीजिए। आपकी रणनीति बहुत सरल होनी चाहिए कि आपके पास अभी तक जो भी आधारभूत किताबें हों उन्हीं किताबों को कई बार पढ़िए। कई किताबें एक एक बार पढ़ने से हमेशा बेहतर होता है एक किताब को कई बार पढ़ना, ताकि आपके फैक्ट्स क्लियर रहें।
हाँ, ये जो पहली किताब है ये बड़ी महत्वपूर्ण हो जाती है कि वो पहली किताब ही उस स्तर की हो, तो उसके लिए आप घटना चक्र वाणी की जो है मदद ले सकते हैं। चौथा प्रश्न जो संदर्भित है वो संदर्भित है इस बात से कि क्या पिछले वर्षों के प्रश्न हल करना लाभदायक रहेगा। तो मैं आपको बता दूं, पिछले वर्षों के प्रश्न जब आप हल करते हैं तो उससे आपको अगले वर्षों में या आगामी वर्षों में प्रश्न किस तरह से पूछे जाएंगे उसकी एक समझ विकसित होती है। दूसरी एक बात कि कई बार लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं में ये उम्मीद रहती है कि प्रश्न रिपीट हो जाए, तो प्रश्न यदि रिपीट होते हैं तो उसके लिए भी आपको क्या करना पड़ता है, तैयार रहना पड़ता है। और वो तैयारी होती है जब आप कम से कम पिछले 20 वर्षों के उत्तर प्रदेश पीसीएस और RO/ARO के सारे के सारे जो है प्रश्न पत्र सॉल्व करके बैठे हैं। इससे आपको लाभ क्या मिलेगा कि यदि कोई पुराने वर्षों में पूछा गया प्रश्न होगा तो उस पर आपको समय नहीं, सिर्फ विकल्प में राइट टिक भरने भर का समय लगना है, कोई उसको हल करने का समय नहीं लगना है। तो समय बचेगा और आपके दूसरों से बेहतर स्कोर करने की संभावनाएं भी और अधिक बन जाती हैं। बहुविकल्पी प्रश्न आपको ना केवल प्रीवियस ईयर के सॉल्व करने हैं, इवन आपको दिन में आदत डालनी की कम से कम जीएस से संदर्भित 100 से 150 प्रश्न आपको सॉल्व करने ही चाहिए। ठीक है कि नहीं? तो बहुत ज्यादा कंफ्यूज नहीं रहना है। यदि आपकी इस प्रकार की कोई अन्य समस्याएं भी मुझे लगातार मिलती रहेंगी तो हम उन समस्याओं को इकट्ठा करके उन पर आपको लगातार जो बेहतर और उत्तम सर्वोत्तम सलाह हो सकती है वो आपको देते रहेंगे। नमस्कार।